हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? तो उम्मीद करती हूँ अच्छे ही होंगे। तो आज की इस वीडियो में मैं लेके आई हूँ सेमी tussar की साड़ी। देखिए, सेमी tussar की साड़ी है। और साथ में मैं ये भी बोलना चाहूँगी कि इसका जो है बॉर्डर का आउटलाइन मैंने पहले ही वीडियो में बना के दिखा दी हूँ और ये साड़ी कंप्लीट हो चुकी है। तो कंप्लीट साड़ी मैं आप आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ कि आउटलाइन और आउटलाइन और कलर होने के बाद कैसा दिखता है। आउटलाइन होने के बाद तो आप देख ही चुके हैं, कलर होने के बाद कैसा दिखता है वो आपको मैं इस में वीडियो में शेयर कर रही हूँ। और साथ ही आप देख रहे हो मटेरियल इसका बहुत अच्छा है। सेमी tussar में एकदम मोतिया कलर है साड़ी का। तो इसको ओपन करके दिखा देती हूँ कि ये कैसा दिखता है। साथ में ये मैं ये बता दूँ कि इसमें फुल्ली नीब वर्क है, स्केचिंग से लेके कचनी फुल्ली नीब वर्क है। सिर्फ इसमें भरने का काम जो किया गया है रेड से, वो ब्रश से किया गया है, क्योंकि आप लोगों के कमेंट्स आते हैं कि आप नीब वर्क करते हो या ब्रश वर्क करते हो, इसीलिए मैं यहाँ ये भी शेयर कर रही हूँ कि ये फुल्ली नीब वर्क है, ठीक है। और साथ में मैं एक और बात बताती हूँ कि जब आप ब्लाउज़ बनाते हो जरी बॉर्डर और प्लेन साड़ी दोनों में मैं बता देती हूँ, ये साड़ी बीच से फोल्ड है, मैं इसको ओपन करके ही आपको समझा देती हूँ कि ब्लाउज़ में क्या बनाने हैं। तो जब भी आप बिना जरी के साड़ी में ब्लाउज़ बनाते हो, कमर के साइड से एक मीटर में लेना है ब्लाउज़ के लिए, मैं वो वो मीटर भी बता देती हूँ मैं, एक मीटर हम लोग लेते हैं ताकि आप फ्री साइज का जैसा भी ब्लाउज़ बनाओ बन जाएगा। तो जरी बॉर्डर अगर साड़ी में हो तो आप दोनों किनारी पे बनाओगे, एक किनारी पे बाजू का और एक किनारी पे बैक साइड का, ठीक है, जरी बॉर्डर वाले साड़ी में। अगर आपका साड़ी बिना जरी बॉर्डर वाला है तो आप इस तरह से लीजिएगा जैसे मैं यहाँ दिखा रही हूँ आपको। इधर से आप चौदह इंच छोड़ दीजिएगा, चौदह इंच में आपको जैसा बाजू बनाना है बन जाएगा। और जो है एक मीटर पक्का लेके, ठीक है, इसके बाद आप बॉर्डर स्टार्ट कीजिएगा। तो दोनों तरफ आप समझ गए बिना जरी वाला साड़ी में और जरी वाला साड़ी में कैसे लेना है ब्लाउज़ और बाजू, ठीक। देखिए बिना जरी है इसमें तो मैंने इस तरफ से बैक साइड का ले लिया है, समझ गए। आपको जितना लंबाई लेना है वो आप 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 पे डिपेंड करता है, आप कितना लंबाई में ले रहे हैं। अब आती है बारी बॉर्डर की। तो ये हमारे पक्का एक मीटर छोड़ के आप आप बॉर्डर स्टार्ट कीजिएगा जैसे मैंने यहाँ किया है। और मैं मेज़र करके भी साथ में बता देती हूँ कि कितने इंच का मैंने बॉर्डर डाला है। देखिए यहाँ लगभग आठ इंच का, देखिए आठ इंच का पक्का बॉर्डर बना हुआ है इस साड़ी में, आठ इंच का बॉर्डर बना हुआ है। आ, आपको जितने इंच में बनाने हैं वो आप देख लीजिएगा। मैंने यहाँ आठ इंच में पूरा बॉर्डर लिया है। देखिए ये पूरा बॉर्डर आठ आठ इंच का है।
ठीक है, कलर कॉम्बिनेशन आप देख ही रहे हैं, दो कलर से बना हुआ है, ब्लैक और रेड। मल्टी कलर वर्क नहीं है अभी, रेड और ब्लैक काफ़ी ये है फैशन में तो चल रहे हैं, ये अच्छा लग रहा है देखने में। ठीक है, ये पूरा वर्क रेड ब्लैक से बना हुआ है, ये देख लीजिए। हाँ, कलर के बारे में भी मैं बता दूं कि मैंने यहाँ जो कलर यूज़ किया है वो है फेविक्रिल का एक्रिलिक कलर। फेविक्रिल का एक्रिलिक कलर मैंने यहाँ यूज़ किया है, क्योंकि कमेंट्स आते हैं कि आप कलर कौन सा यूज़ करते हैं एंड पेन कौन सा यूज़ करते हैं। तो पेन नहीं है वह, उसको निब बोलते हैं। Madhubani पेंटिंग के लिए आते हैं निब, वो उसे निब बोलते हैं। वर्क भी देख रहे हैं एकदम बारीक है, एकदम क्लीन वर्क बना हुआ है। आप जब ब्रश से काम करते हो ना तो इतना बारीक वर्क नहीं होगा, बारीक वर्क के लिए आपको निब का ही यूज़ करना पड़ेगा। तो ये सारा निब वर्क है, ब्रश वर्क नहीं है, फुल्ली निब वर्क है। बूटा में भी आप देख रहे हो तीन दो का बूटा डाला गया है और फिश और जो है फिश का और फ्लावर का दोनों का मिक्स करके मैंने यहाँ बूटा और डाला है। ठीक है, हाँ, और मैं एक वीडियो बनाऊंगी जिसमें मैं वो भी शेयर करने वाली हूँ कि बूटी का निशान कैसे लगाते हैं, वो मैं अपने अगले वीडियो में बताऊंगी। साथ में मैं आपको कलर, मीडियम, नीब <laughs> कौन सा क्या होता है मैं सब शेयर करने वाली हूँ, क्योंकि बहुत जने को कन्फ्यूज़न है कि कौन सा नीब होता है, कितना नंबर का होता है। तो अगले वीडियो में मैं वो भी शेयर करने वाली हूँ। देखिए, ये ऊपर का बॉर्डर मैंने बनाया है, क्योंकि नीचे का बॉर्डर ऑलरेडी आठ इंच का है, तो ऊपर का बॉर्डर आप अगर इतना ज़्यादा चौड़ाई में डालिएगा तो साड़ी अच्छी नहीं दिखेगी। तो जब आप नीचे का बॉर्डर ज़्यादा चौड़ा ले रहे हैं तो ऊपर का थोड़ा सा पतला ही रखिए, तो ज़्यादा सुंदर लगेगा देखने में। यहाँ आप देख रहे हैं कि बॉर्डर में जो है वही डिज़ाइन को लेके मैंने सर्कल में बनाया है आंचल। आंचल का लंबाई भी एक मीटर प्लस में ही है। देखिए ये आंचल है, दूर से देखिएगा तो कुछ इस तरह से दिखेगा। साथ में बता दूं कि इसको आप मछली का रास भी बोल सकते हैं, इसको माछ का रास बोलते हैं। साड़ी में जो बना हुआ आप देख रहे हैं डिज़ाइन उसको देखिए। और हाँ, साथ में आप लोगों को ये साड़ी कैसी लगी वो ज़रूर मुझे कमेंट करके बताइएगा। आप जब कमेंट करते हो तो मुझे बहुत खुशी लगे होती है, तो आप ज़रूर बताइएगा कि ये कैसा लगा आपको। देखिए पूरा राउंड सर्कल में बना हुआ है, ये देखिए। साथ में ये लटकन और खूबसूरती बढ़ा रही है आंचल की। और हाँ, अगर आप बनवाना चाहते हैं तो प्लीज़ आप मुझे कांटेक्ट भी कर सकते हो। WhatsApp नंबर जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, दिया गया है, आप वहाँ से मुझे कांटेक्ट कर सकते हो। देखिए पूरा बना हुआ है। और वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दीजिएगा। और हाँ, और पूरी वीडियो में मेरे साथ बने रहने के लिए आप लोग का बहुत बहुत धन्यवाद। साथ में मेरे वीडियो को पसंद करने के लिए, मुझे कमेंट करने के लिए भी आप लोग का बहुत बहुत धन्यवाद। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you, bye bye.